हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tafabot की लेटेस्ट सिचुएशन की, जो नई अपडेट्स हैं, जो नई न्यूज हैं उनकी। दोस्तों आप सभी जानते हो कि Tafabot पिछले काफ़ी टाइम से बढ़िया वर्क कर रहा था, लेकिन जैसे ही 11 दिसंबर को इनका रिवॉर्ड का जो स्ट्रक्चर था वो सामने आया, आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, जो 11 तारीख को इन्होंने अपने अनाउंसमेंट ग्रुप में डाला था कि इन्होंने अपने मार्केटिंग प्लान में कुछ चेंज किए हैं। मार्केटिंग प्लान तो इन्होंने बढ़िया कर दिया, उसका वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल भी जाएगा। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, सभी अकाउंट्स में जहां पर जो डेली का प्रॉफिट आता था वो बहुत ही कम हो गया, कम इतना कि ना मात्र। तो पिछले सात दिनों में हमने देखा कि इसका ना तो बढ़िया प्रॉफिट आ रहा है, हमारी ट्रेड HEDGING में लग रही है और ना ही नई ट्रेड लग रही है। ये सारे क्वेश्चन का आंसर जो है आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। आपको विद the fact मैं एक एक चीज़ जहां पर एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप समझ पाओ जहां पर हो क्या रहा है, और उसके बाद आप डिसाइड कर पाओ कि आपको Tafabot के साथ जुड़ना है नहीं जुड़ना है, जहां आपका फंड जहां पर सेफ है जहां रिस्की है, हर एक चीज़ की क्लैरिटी आपको थोड़ी बहुत तो जरूर हो जाएगी। आप जो कंफ्यूज हो आपकी कंफ्यूजन थोड़ी कम जरूर हो जाएगी। तो इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना, स्किप मत करना। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि आपको ऐसी ही यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। डिस्क्लेमर, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूं दोस्तों। अगर आपको किसी भी कंपनी में या Crypto में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप अपना रिसर्च और एनालिसिस कर लेना, क्योंकि Crypto की मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट है और जहां पर आपका प्रॉफिट भी हो सकता है और आपके लिए रिस्क भी हो सकता है। तो दोस्तों जैसे आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो Tafabot की अनाउंसमेंट्स, जहां पर इन्होंने मार्केटिंग प्लान में थर्टी परसेंट का ऑफ तो दे दिया हमें मैरी टाफा का, लेकिन उसके बाद जो हमारा ट्रेडिंग है, अगर ट्रेडिंग की बात करें तो हर कोई दोस्त जहां पर ट्रेडिंग को देखकर, ट्रेडिंग के रिटर्न को देखकर इसके साथ ज्वाइन होता है। कोई भी दोस्त जहां पर इनके मार्केटिंग प्लान को देखकर ज्वाइन नहीं होता। ठीक है, इन्होंने अपना मार्केटिंग प्लान पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर कर दिया है, लेकिन हर कोई जो जहां पर ज्वाइन करता है वो करता है इसकी ट्रेडिंग के जो रिटर्न है उनको देखकर। तो सबसे पहले जो बढ़िया रिटर्न्स आ रहे थे हमें, उनमें इतनी बड़ी कमी क्यों आई, उसके लिए आपको इस क्वेश्चन को समझना पड़ेगा। आप इस इमेज को ध्यान से देखिए, अब क्या हो रहा है, पहले जो क्या लोग कर रहे थे, पहले इनकी मैनेजमेंट टीम क्या कर रही थी, अगर आपकी कोई भी ट्रेड जो है, अगर आपकी कोई भी ट्रेड नेगेटिव में जाती थी तो ये माइनस बीस परसेंट को जैसे ही टच करती थी आपकी HEDGING स्टार्ट हो जाती थी, और माइनस बीस के बाद HEDGING स्टार्ट होने के बाद आपकी अगर ट्रेड फिर से ज़्यादा नेगेटिव में जाती थी कोई एक ट्रेड बंद होने के बाद, तो वो माइनस तीस परसेंट के ऊपर स्टॉप लॉस लगाकर उसको बंद कर देता था। तो स्टॉप लॉस कितना था हर ट्रेड के ऊपर, माइनस तीस परसेंट का। और जो पिछले बीस पच्चीस दिन तो हमने देखा नहीं, लेकिन पिछले आठ दस दिन की बात करें तो आठ दस दिन में हमने काफ़ी स्टॉप लॉस देखे हैं। उसका जो पहले मैं Tafabot की कंडीशन है उसको बताऊंगा, बाद में मैं मार्केट की कंडीशंस भी आपको बताने वाला हूं। तो इन्होंने क्या किया कि बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉस हिट हो रहे हैं तीस तीस परसेंट के ऊपर, तो इन्होंने अपनी स्ट्रेटजी में चेंज कर दिया ग्यारह दिसंबर के बाद। मार्केटिंग प्लान को भी इन्होंने अपडेट कर दिया और साथ ही साथ अपनी स्ट्रेटजी को भी जहां पर अपडेट कर दिया। अभी इनके अकॉर्डिंग जहां पर क्या हो रहा है, what is hedge mode? Hedge mode is strategy in which trades open both long and short positions simultaneously to manage risk. और दूसरी क्या है, when is hedge mode activated in NEURALNET BOT, it activates when the market drops by 5%, allowing the bot to open opposite positions and minimize potential losses. तो अब क्या कर दिया इन्होंने 11 दिसंबर के बाद, जो 20% डाउन जाने के ऊपर ट्रेड के आपका HEDGING स्टार्ट होता था वो अभी 5% के ऊपर होने लगा। तो जो कोई भी ट्रेड आपकी 5% भी नेगेटिव जाएगी वहां पर आपकी HEDGING हो जाएगी। और HEDGING में जाने के बाद क्या होगा, दोनों ट्रेड लॉन्ग और शॉर्ट की दोनों ट्रेड चलने लगेंगी। तो आपका जो डिफरेंस है, जहां जो लॉस है, जहां फ्लोटिंग है, वो 5% से जहां पर बढ़ने वाला नहीं है। ये तो इन्होंने एक सेफ साइड कर दी, लेकिन इसके चलते प्रॉफिट आना बंद हो गया, क्योंकि हर कोई ट्रेड जो 5% कोई टच करती है वहां पर HEDGING हो जाती है, और HEDGING होने के बाद वो साइमल्टेनियसली प्लस में भी चलती रहती है, नेगेटिव में भी चलती रहती है, और हमें प्रॉफिट जनरेट नहीं हो रहा। अब इसके ऊपर क्या है कि सभी दोस्त जितने भी लोग Tafabot के साथ जुड़े हुए थे, जहाँ पुराने थे या नए थे, जब उनकी सारी की सारी ट्रेड HEDGING में चली गई तो क्या हुआ, वहां पर रिटर्न निकल के आना बंद हो गया। ये एक रीजन था जहां पर कम रिटर्न आने का। और ये देखो उन्होंने नीचे दिया भी हुआ है, और जहां पर इन्होंने बोला भी है 5% के ऊपर HEDGING इसलिए लेके आए हैं क्योंकि मार्केट की कंडीशन बिल्कुल भी सही नहीं है। उस कंडीशंस में आपके अकाउंट लिक्विडेट हो सकते हैं और उन लिक्विडेशन को बचाने के लिए हम आपकी 5% के ऊपर HEDGING कर रहे हैं। तो ये था इनका HEDGING का पर्पस, जिसके चलते आपका प्रॉफिट भी कम हुआ है और आपकी ट्रेड HEDGING में भी है। अब जहां पर अगर ऐसे ही चलेगा, कब तक चलेगा, क्या आसार है इसके कि जी इसमें चेंज होगा, क्या हमें फिर से पहले जैसा प्रॉफिट देखने को मिलेगा, हम जहां पर काम करें या ना करें, ये सारे क्वेश्चन है। तो उनके ऊपर भी थोड़ी सी मैं आपको क्लैरिटी देना चाहता हूं। एक तो जहां पर आप देखिए इनका एक जूम इवेंट होने वाला है जो इनके डॉक्टर ओवो हैं सीबीओ उनके साथ। अब ये 19 तारीख को लाइव होंगे जूम सेशन में, जिनमें गोल्ड, एमरोल्ड और डायमंड लोग जो हैं वो इनके साथ साथ ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद 20 तारीख को इनके सीईओ का एक मीटिंग होने वाला है, जहां पर पूरी की पूरी टीम जो है इनके साथ ज्वाइन कर सकती है और वहां पर हमें काफ़ी कुछ जहां पर अपडेट्स मिलने के आसार हैं। लेकिन अभी की सिचुएशन देखें अगर हम, तो जहां पर मैंने एक कल मैसेज डाला था इनको, वो मैसेज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। और मैंने वो मैसेज कल ग्रुप में भी डाला था ताकि सबको क्लैरिटी आए, सबको पता चले कि जहाँ पर क्या चल रहा है। और वो मैसेज मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जे वाला। तो दोस्तों इस मैसेज में जहां पर आप देखिए नीचे इन्होंने क्या लिखा हुआ है, इन्होंने क्या लिखा है इनके मॉडरेट ग्रुप में, जहां पर हमारे क्रिप्टो स्टार इंडिया जो हैं राजेश महाजन जी, उन्होंने जहां पर इनको क्वेरी किया था, क्योंकि मैंने उनको बताया कि सर जहां पर बहुत सारे अकाउंट जो हैं इन्होंने टेन एक्स से वन एक्स कर दिए हैं, कल रात परसों रात की बात करता हूं। तो उसके बाद उन्होंने एक क्वेरी डाला यहाँ पर और वहां पर क्या रिप्लाई आया, account don't get liquidated because leverage is one, that stops an account from getting liquidated, also market is crashing head, everyone should be recovering. तो जहां पर इन्होंने क्या किया है, हमारा जो अवेलेबल फॉर विड्रॉल था उसको इन्होंने यूज किया है वन एक्स की ट्रेड लगाने में, ताकि सारी की सारी ट्रेड जो ज़्यादा रिस्की थी ठीक है, जो ज़्यादा रिस्की ट्रेड थी उनको इन्होंने वन एक्स कर दिया है, जिसके चलते इनका मानना है कि हम अकाउंट्स को लिक्विडेट होने से बचाने के लिए लेवरेज को वन कर रहे हैं और ये सारे जो अकाउंट हैं लिक्विडेट होने से बच जाएंगे ऐसा करने से, और अगर मार्केट जहां से क्रैश होता है तो आपकी रिकवरी जहां से आसानी से हो जाएगी। तो ये दो बड़ी अपडेट थी जो मैंने आप सबके साथ शेयर की। पहली कि इन्होंने HEDGING को पाँच परसेंट पर स्टार्ट कर दिया है, जिसकी वजह से ज़्यादातर ट्रेड हमारे HEDGING में है और प्रॉफिट जनरेट नहीं हो रहा। दूसरा, इन्होंने हमारे कुछ जो ट्रेड्स ज़्यादा रिस्की थे उनको वन एक्स कर दिया है कि अकाउंट लिक्विडेट ना हो, क्योंकि जहां से मार्केट क्रैश हो सकती है। अब ये तो थी Tafabot के बारे में जो मेरे हाथ इंफॉर्मेशन लगी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अब इसके बाद एक मार्केट की कंडीशन को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों जहां पर btc का चार्ट आप देख रहे हो, btc जहां पर चौंतीस हज़ार से सीधा चौतालीस हज़ार के ऊपर गया, आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। मोस्ट ऑफ द केसेस जब चौताल चौंतीस से पैंतीस हज़ार के आसपास btc चल रहा था तो हमारा जहां पर Tafabot में बहुत बढ़िया प्रॉफिट जनरेट हो रहा था। चौंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार के आसपास इसने काफ़ी शॉर्ट की ट्रेड भी लगाई हुई थी और लॉन्ग की भी, लेकिन वहां से मार्केट बहुत स्पीड से ऊपर गया। बहुत स्पीड से ऊपर जाने की वजह से जहां पर क्या हुआ, दिसंबर की स्टार्टिंग की बात है जी, दिसंबर की स्टार्टिंग के बाद जो आपकी शॉर्ट की ट्रेड थी वो फंसने लगी। क्यों? क्योंकि मार्केट नीचे नहीं आई, मार्केट बस ऊपर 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 ही जाती रही। तो लॉन्ग की ट्रेड तो प्रॉफिट दे के बुक करके चली गई, लेकिन शॉर्ट की ट्रेड फंसने लगी। हम जितने भी लोग पुराने थे जो नवंबर के लास्ट में मार्केट ने बुल रन लिया जहां से, और दिसंबर चलते चलते दिसंबर का पहला वीक तो हमने कैसे कैसे थोड़ा बहुत कवर किया, क्योंकि जो लॉन्ग की ट्रेड थी वो हमारे को प्रॉफिट दे रही थी। लेकिन उसके बाद इन्होंने अपनी स्ट्रेटजी को चेंज किया, क्योंकि शॉर्ट वाली ट्रेड बड़े फ्लोटिंग लॉस में फंस चुकी थी। उसके बाद इन्होंने अपना जो HEDGING का फॉर्मूला था उसको चेंज कर दिया। और उसके बाद देखो आप जे वाला सिनेरियो, ए जे वाला जो लास्ट दस दिन के आप देख सकते हो, चौतालीस हज़ार से ऊपर और इकतालीस हज़ार एक सौ छियासी अभी चल रहे हैं। तो जे चौतालीस और बतालीस के आसपास ही ये मार्केट घूमता रहा, मार्केट में मूवमेंट कम हो गया, मार्केट बस वही बयालीस हज़ार से ऊपर और चौतालीस हज़ार से नीचे ही कवर कर रहा है पिछले छः सात दिनों में। तो मार्केट में बड़ा मूवमेंट जहां पर नहीं आया, जिसकी वजह से जो ट्रेड हमारी HEDGING में है वो वैसे एज it is ही चल रही हैं। अब जहां पर आगे क्या हो सकता है, अब जहां पर आगे ये हो सकता है, अगर तो मार्केट जहां से ऊपर जाती है जिसके आसार कम है, ऐसा एक्सपर्ट लोग बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा, एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि जहां से मार्केट करेक्शन रहेगा और नीचे आएगा। लेकिन अगर मार्केट जहां से ऊपर जाता है उसकी बात करते हैं तो आपके लॉन्ग वाले ट्रेड जो लगे हुए हैं वो आपको प्रॉफिट देंगे, क्योंकि HEDGING है, और शॉर्ट वाले ट्रेड जो है वो आपको लॉस देंगे। लेकिन HEDGING है तो आपका फ्लोटिंग लॉस जहां से नहीं बढ़ेगा, लेकिन आपकी जो लॉन्ग वाली ट्रेड है वो आपको छोटा मोटा प्रॉफिट दे सकती है। लेकिन अगर जहां से मार्केट नीचे गिरता है, अगर मार्केट जहां से नीचे गिरता है तो क्या होगा, जो ट्रेड पुराने फंसे हुए हैं पुराने अकाउंट्स में, जिनकी बड़े बड़े शॉर्ट शॉर्ट में ट्रेड लगी हुई है, बड़ा बड़ा फ्लोटिंग लॉस है, वो आपको पॉजिटिव में दिखाई देंगे। और वहां पर क्या होगा कि जितने भी लोगों का फ्लोटिंग लॉस बढ़ा हुआ है वो कम हो सकता है। तो जहां पर मार्केट क्रैश हो तो हमारे लिए बेहतर है, Tafabot के लिए भी बेहतर है। अब बात आती है कि ये सारा कुछ अगर हमें ही देखना है तो हमने Tafabot को क्यों पैसा दिया।
हमने Tafabot को पैसा दिया उसकी सर्विस को देखकर, क्योंकि मार्केट में जो एक पहला ऐसा सिस्टम था जिसमें फुली ऑटोमेटिक Crypto की ट्रेडिंग हो रही थी, जहां पर कॉइन की सिलेक्शन अपनी तरफ से हो रही थी, HEDGING अपनी तरफ से हो रही थी, स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट अपनी तरफ से लग रहा था, और हम सब ने ये चीज़ें देखकर इसमें इन्वेस्टमेंट की। अब उसके बाद मार्केट की सिचुएशन और इसकी कुछ स्ट्रेटजी चेंज और कुछ इसके मार्केटिंग प्लान, ये सारी घटनाएं एक साथ घटने की वजह से क्या हुआ कि ये सारी सिचुएशन जो है वो क्रिएट हो गई कि हमारा जो HEDGING का प्रॉफिट है वो हमें नहीं मिल रहा, ट्रेड हमारी पुरानी बंद नहीं हो रही, नहीं लग नहीं रही, और फ्लोटिंग को कंट्रोल करने में इनकी मैनेजमेंट टीम लगी हुई है। अगर आने वाले पाँच सात दस दिनों में हम देखेंगे मार्केट में करवट आती है, मार्केट ज़्यादा ऊपर जाता है या ज़्यादा नीचे जाता है, मार्केट में बड़ी मूवमेंट आती है, तो उस टाइम क्या ये हमें प्रॉफिट में निकाल पाएंगे, ये देखने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। क्योंकि अगर तो ये प्रॉफिट में निकाल पाए तो सभी लोग Tafabot के ऊपर ट्रस्ट भी करेंगे और इसके साथ आगे भी बढ़ेंगे। लेकिन अगर इस सिचुएशन में इन्होंने लोगों का पैसा स्टक कर दिया, जहां कुछ लोगों के अकाउंट लिक्विडेट हो गए, जहां स्टॉप लॉस बड़े बड़े हिट हो गए, तो मार्केट में जो इनकी एक इमेज बनी हुई है वहां पर कुछ सवालिया चिन्ह लग जाएंगे। तो हो सकता है आने वाले टाइम में इनके बिजनेस के ऊपर इसका असर पड़े, क्योंकि हर कोई कम्युनिटी, मैं हूं, आप हूं, हम सब लोग जहां पर प्रॉफिट लेने आए हैं, हम अपनी रकम को स्टॉप लॉस के जरिए या लिक्विडेट के जरिए वेस्ट करने जहां पर नहीं आए। अभी आगे इसमें आपको काम करना है जहां अभी आपको होल्ड करना है, ये सारे का सारा डिसीजन आपका है। क्योंकि जितने भी लोग नए जहां पर ज्वाइन हुए हैं उनको प्रॉफिट आ रहा है, पहले से कम आ रहा है लेकिन आ रहा है। ना तो उनका फ्लोटिंग बढ़ रहा है HEDGING की वजह से और ना ही उनको कोई बड़ा बड़ा प्रॉफिट हो रहा है। नॉर्मल प्रॉफिट वो ले रहे हैं जितना Crypto की दुनिया में बेस्ट माना जाता है। लेकिन जो पुराने अकाउंट हैं उनमें दिक्कत है जिनका फ्लोटिंग बढ़ा हुआ है। तो फ्लोटिंग कंट्रोल करने के लिए इनकी मैनेजमेंट टीम बार बार जो अपने इंप्रूवमेंट करती जा रही है, अब वो इंप्रूवमेंट हमारे लिए यूज़फुल होगी या नुकसानदेह होगी, ये सारी चीज़ें आपको चार पाँच दिन के अंदर अंदर कवर होती दिखाई देंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। होप मेरी वीडियो से आपको काफ़ी क्लैरिटी आई होगी कि इस सिस्टम में आखिर चल क्या रहा है। जितना मेरे पास नॉलेज था मैंने आपके साथ शेयर किया। आगे जो भी इसके रिलेटेड जहां पर अपडेट आएगी, चाहे वो पॉजिटिव होगी चाहे वो नेगेटिव होगी, मेरे चैनल पर आपको जरूर मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। फिर मिलेंगे, टाटा बाय बाय।